आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ रश्या की कौन-कौन सी युनिवोसिटी एनेमसी के फिरूल्स को फॉलो कर रही है एनेमसी नाशनल मैडिकल कमिशन मोस्ली अगर मैं बात करूँ ते यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आप भी यह सोच रहो होगे कि युनो कि मैंने तो एनेमसी के बारे में आपको एक्स्प्लेइन किया था कि ऐसी कौन-कौन सी युनिवोसिटी है जो एनेमसी के रूल्स को फॉलो कर रही है बट मैं उन स्टुडेंट के लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ जिन स्टुडेंट के माइं में ये कॉ वरी आती है और अब वो टाइम आ चुका है आपके एड्मिशन्स का युनो कि अगर आप भी एमबिएस इन अबरॉड रश्या के लिए सोच रहे हो तो अब आप अपनी सीट कंफॉर्म करवा सकते हो mostly कि हर स्टुडेंट के माइंड में ये चलता है कि देखो अब तो हमारी एक्जाम होने वाली है हमारे फॉर्म फील होंगे युनो कि बहुत सारे मन में डाउट चलते है बट उनकी प्लानिंग पहले से होती है कि मुझे अबिएस इन अबरॉड में लेना है तो उसके लिए आप अपने सीट्स वेगरा कंफर्म करवा सकते हो लेकिन जो भी आपकी अग्मिशन्स होगी अग्मिशन के प्रोफीजर वेगरा होंगे वो आप सितंबर वाले बैच में ही जाओगे तो जिन भी स्टुडेंट्स में हमारे पास अभी सीट कंफर्म किया है वो इस इस मोस्को देखो बहुत सारी ऐसी स्टुडेंट्स में जिनके माइंड में ये कोस्टन से था कि माम कर रस्या में हमारे जो कॉर्स दूरेशन है वो शीक्ष लियर की है बट ऐसा क्यों हमारी शीक्स येर में हमें क्या वहां पे पढ़ाई करनी होगी हमारी क्या कूर्स इन सब चीजों को लेकर भी बहुत सी एसी इनकोईडी आ रही थी, तो देखो मैं आज के फीडियो में आपको सबसे पहले फर्स्ट आपकी कोश डूरेशन को किलियर करूंगी, तो कोश डूरेशन आपकी रशा की 6 एर है, ठीक है, 6 एर में आपकी 1, 2, 3 एर जो होता है, उसमे आपका 70% क्लिनिकल रोटेशन होता है, और 30% आपकी 3 पार्क्स होती है, बहुत ही इंपॉर्टन पॉइंट है, और देखो, जब वहाँ आप क्लिनिकल रोटेशन के लिए जाओगे, तो नॉर्मली आपको वहाँ पे लोकल लोगों से आपको रश्ण में ही बात करनी होगी, क्योंकि आप भी जानते हो, अगर आप अभी इंडिया में हो, अगर अभी आप इंडिया में हो, तो इंडिया में आपको अपने लाइंग्विज में बात करनी होती है, जैसे यहाँ के लोग आप से अपने लाइंग्विज में बात करते हैं, बट आप एक दूसरी कंट्री लेते हो university में तो आपकी six month की वहाँ पे languages की coach भी होती है और वो आपको करनी होती है देखो अगर आप वो कड़ोगे तो हो सकता है कि वहाँ पे आभी आपको जब hospitals वगरम में जाओगे तो आपको अच्छा feeling आएगा कि हमें आ रही है Russian हम वहाँ के local लोगों से बात कर पा रहे हैं तो obviously आप वहाँ पे कर सकते हो तो आपकी जो coach duration है वहाँ की वो six year है तो let's talk about your first university देखो मैंने आपको और भी universities के बारे में define किया था बट मैं अभी आपको वो 10 universities के बारे में बताऊंगी जो अभी और भी students के mind में चल रहा है कि ये university NMC के rules को follow कर रही है या नहीं कर रही है जिसमें आपकी fourth number पे आती है कुबान स्टेट मैडिकल युनिवोसिटी second number पे आती है North Ossetian State Medical Academy third number पे आती है आपकी Northern State Medical University fourth number पे आती है आपकी देखो ऐसा नहीं है कि वहाँ पे ये सारी university ऐसी नहीं है कि NMC के rules को follow नहीं कर रही है वो सारी जितने भी university मैं अभी आपको बता रही हूँ वो सारी NMC के rules को follow कर रही है तो mostly बहुत ही important point है ये तो fourth number पे आती है आपकी POM State Medical University fifth number पे आती है आपकी Orenburg State Medical University seven number पे आती है आपकी Maree State Medical University eight number पे आती है आपकी Balrogate State Medical University and आपकी nine number पे आती है Petra Rovers State Medical University देखो ये सारी university जो है वो NMC के rules को follow कर रही है बट नैक मैंने आपको और भी ऐसी युनिवर्सिटी इसके बारे में बताया था जैसे आपकी कबारबिनो बालकरेन स्टेट मैडिकल युनिवर्सिटी इवानोबो स्टेट मैडिकल युनिवर्सिटी इंगुस स्टेट मैडिकल युनिवर्सिटी कजान State Medical University कजान Federal Medical University mostly अगर मैं बात करो तो ये सारी भी युनिवर्सिटी टोटल युनिवर्सिटी ऐसी है जो NMC के रूद्स को फॉलो कर रही है आप original website पे भी जाके ये सारी युनिवर्सिटी के बारे में information ले सकते हैं और मैंने otherwise जो भी लो बज़र्स की युनिवर्सिटी है उसके बारे में मैंने आपको सारी चीज़े explain की है देखो बहुत ही मोशली अब क्या है कि students के mind में ये चलता है कि हमें इंडिया में तो हम अपनी तरीके से हर महनत करते हैं कि हमारे इंडिया में हमें government university मिल जाए बट देखो यहाँ पे घबराना नहीं है अगर आपको यहाँ पे government university नहीं मिल पारी है इंडिया में तो मोशली आप चूज कर सकते हों MBS in Russia को क्योंकि यहाँ पे भी सबसे ज़ादा इंडिया से students चूज कर रहे है तो easily आप कर सकते हो और यहाँ पे आपको किसी भी type का problems नहीं होगा हमारे ठुड़ू तो और भी information आपके mind में चल रही हो तो हमारा number screen पर शोग कर रहा है आप हमें call कर सकते हो आप हमें message कर सकते हो और आप हमारे Instagram पे भी chat कर सकते हो follow कर सकते हो देखो मैं ऐसा नहीं बोलती कि आप हमसे questions मत करो ऐसे ही आप questions करते रहो ताकि मैं आपके information जवाब देती रहूँ तो thank you so much